आपने सुपर हीरोज की फ़िल्में तो ज़रूर देखी होंगी, सुपरमैन, बैटमैन, वंडर वुमन या आयरन मैन। इन सभी सुपर हीरोज की कोई स्पेशल पावर होती है। 21वीं सदी में एक स्पेशल पावर जो हम सभी को चाहिए वो है जो हमें बनाएगी एक सुपर लर्नर। सुपर लर्नर एक ऐसा व्यक्ति है जो नई चीजें तेजी से सीख सकता हो, गहराई से सीख सकता हो, कनेक्शंस बना सकता हो और जो सीखे उसे भूले नहीं। आज के दिन एक सुपर लर्नर बनना इसलिए आवश्यक हो गया है क्योंकि ज्ञान में जिस किस्म से वृद्धि हो रही है और टेक्नोलॉजी जिस तेजी से बदल रही है, रेट ऑफ चेंज, बदलाव की गति बहुत तेज हो गई है। आज के दिन आप केवल नौकरियाँ नहीं बदलेंगे, अपने जीवन में अपना करियर कई बार बदलेंगे। और नए करियर में सफलता के लिए बहुत जरूरी होगा कि आप नई चीजें तेजी से सीख लें और अपने को रीइन्वेंट कर लें। सुपर लर्नर बनने के लिए सबसे पहले हम समझते हैं कि सीखने की प्रक्रिया क्या है। सीखने की प्रक्रिया के दो पहलू हैं। सीखने की प्रक्रिया का पहला पहलू है इनपुट। अभी आप जो ये वीडियो है ये देख रहे हैं और मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, तो आपकी जो इंद्रियाँ हैं, सेंसेस हैं, वो आपकी मस्तिष्क को ये इनपुट दे रहे हैं। ये जो इनपुट है ये आपके मस्तिष्क में स्टोर हो रहा है। जब ये मस्तिष्क में स्टोर हो रहा है तो हम कह रहे हैं कि आपकी मेमोरी फॉर्मेशन हो रहा है। अब मान लीजिए कि ये जो इनपुट था ये आपको क्लास में आप अटेंड कर रहे थे और आप कुछ नया सीख रहे थे और ये आपकी ब्रेन में स्टोर हो रहा था। ये जो पहला पहलू है इसको हम कहते हैं एन्कोडिंग। अब मान लीजिए आपने कुछ अपनी क्लास में सीखा और एग्जाम के टाइम पर वो रिप्रोड्यूस करना है। इस प्रोसेस को, ये जो आउटपुट की प्रोसेस है, इस प्रोसेस को हम कहते हैं रिट्रीवल। तो जो ज़रूरी बात है यहाँ समझनी वो ये कि learning process के दो पहलू हैं। पहला है एन्कोडिंग, जहाँ पर हमारे सेंसरी ऑर्गन्स जो हैं वो हमारी ब्रेन को इनपुट देते हैं, वो स्टोर होती है हमारी ब्रेन में, यानी मेमोरीज बनती हैं। और उसके बाद जब हमारे को ये जो भी हमने सीखा इसका कहीं प्रयोग करना है, चाहे वो एक प्रैक्टिकल एप्लीकेशन हो, चाहे वो एग्जाम के दौरान हो, तब हमारे को ये जो भी मेमोरी है ये आउटपुट इसकी लेनी होती है। और ये दूसरा पहलू है जिसको हम कहते हैं रिट्रीवल। ये समझना कि learning process, सीखने की प्रक्रिया के दो पहलू हैं, एन्कोडिंग और रिट्रीवल, ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जब आप अपने एग्जाम के लिए भी रिवाइज करते हैं तो आप देखेंगे कि आप अधिकतर तीन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं। या तो आप अपनी जो टेक्स्ट बुक है उसको दोबारा पढ़ते हैं, या हो सकता है आपने पहले पढ़ते वक्त अपनी टेक्स्ट बुक को अंडरलाइन किया हो, तो वो जो अंडरलाइन पार्ट है उसको आप दोबारा देखते हैं एग्जाम से पहले। या तीसरी चीज़ हो सकती है कि आपने पढ़ते वक्त कुछ नोट्स बनाए हों और एग्जाम से पहले रिवीजन के वक्त आप इन नोट्स को दोबारा देखते हैं। अब ये जो तीनों तरीके हैं जो सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स जो हैं वो यूज़ करते हैं, वो तीनों ही तरीके जो हैं वो आप इस वक्त प्रैक्टिस कर रहे हैं केवल एन्कोडिंग की, यानी कि आप बार-बार अपने मस्तिष्क को केवल इनपुट दे रहे हैं, आप आउटपुट की प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं। क्योंकि आप रिवीजन के वक्त केवल प्रैक्टिस एन्कोडिंग की कर रहे हैं, रिट्रीवल की नहीं कर रहे हैं, इसीलिए आपका ये जो रिवीजन करने का तरीका है ये ठीक नहीं है। रिवीजन के वक्त आपको प्रैक्टिस क्या करना है? रिट्रीवल। तो रिट्रीवल आप कैसे प्रैक्टिस कर सकते हैं? जैसे जब आप टेक्स्ट बुक पढ़ते हैं या अंडरलाइन की हुई टेक्स्ट बुक दोबारा देखते हैं या अपने नोट्स देखते हैं, तब आप जो है वो केवल पैसिवली एंगेज कर रहे हैं। रिट्रीवल तब प्रैक्टिस होता है जो आपने पढ़ा उसके साथ एक्टिवली एंगेज करें। एक्टिव एंगेजमेंट का मतलब है जो आपके नोट्स थे या आपकी बुक में जो भी लिखा हुआ था, आप पढ़ते वक्त रुक कर अपने से पूछें, कोई सवाल बनाएं और उस सवाल का जो जवाब है वो सोचने की कोशिश करें। अगर आपने इकोनॉमिक्स में सप्लाई डिमांड पढ़ा तो आप फिर अपने से सवाल पूछिए कि व्हाट इज सप्लाई या व्हाट इज डिमांड, और आप फिर अपने मस्तिष्क को किताब बंद करके आप कोशिश कीजिए रिट्रीव करने की, यानी कि आउटपुट की प्रैक्टिस कीजिए कि जो आपने सीखा था वो आपको कितनी अच्छी तरह समझ में आया और कितना आपको याद है। ये सीखने की प्रक्रिया की जो मैं विधि आपको बता रहा हूँ, ये वैज्ञानिकों ने बहुत सारे शोध के बाद रिसर्च स्टडीज कर कर निकाली हैं कि हम अपनी learning process को एफिशिएंट कैसे बना सकते हैं। दूसरा तरीका है जिसको हम कहते हैं जनरेटिंग एक्सप्लेनेशंस। जनरेटिंग एक्सप्लेनेशंस का मतलब है कि जो आपने पढ़ा है उसको आप क्या अपने शब्दों में जो है समराइज कर सकते हैं कि नहीं। जब आप अपने शब्दों में खुद किसी चीज़ का संक्षिप्तीकरण करते हैं तब आप रिट्रीवल की प्रैक्टिस कर रहे हैं, आप अपनी आउटपुट की प्रैक्टिस कर रहे हैं कि जो आपने सीखा था, जो आपकी मेमोरी में स्टोर था, वो इन्फॉर्मेशन जो है वो आप खुद से सोच के उसको वापस रिप्रोड्यूस करने की कोशिश कर रहे हैं। पर इससे ज़्यादा इफेक्टिव तरीका जो है उसको हम कहते हैं इंटरलीव्ड प्रैक्टिस। इंटरलीव्ड प्रैक्टिस का क्या मतलब है कि जैसे जो आपकी किताबें होती हैं वो चैप्टर बाय चैप्टर होती हैं, कि आप गणित अगर सीख रहे हैं तो वो चैप्टर बाय चैप्टर सीखेंगे, या फिर आप भूगोल या इतिहास या जो भी सीख रहे हैं वो चैप्टर बाय चैप्टर सीखेंगे। पर जब एग्ज़ाम की बारी आएगी या एग्ज़ाम के अलावा कोई भी और परफॉर्मेंस ऑफ अंडरस्टैंडिंग की बात आएगी, जहां आपको जो आपने सीखा है उसको दिखाना है कि आप उसको वाकई में इस्तेमाल में ला सकते हैं कि नहीं, उस वक्त आपसे कोई ऐसे नहीं पूछेगा कि चैप्टर वन से पहला सवाल और चैप्टर टू से दूसरा सवाल और चैप्टर थ्री से तीसरा सवाल, इस तरीके से। इसलिए ज़रूरी है कि जब आप रिवीजन कर रहे हो तब आप अपने जो टॉपिक ऑफ स्टडी हैं उनको mix the topic of studies.
यानी कि आप प्रैक्टिस ऐसे कीजिए, रिवीजन ऐसे कीजिए कि कुछ सवाल पहले चैप्टर से कीजिए, फिर दूसरे चैप्टर से कीजिए, फिर पाँचवें चैप्टर से कीजिए, फिर आठवें चैप्टर से कीजिए, तभी आपको समझ में आएगा कि आपको वाकई में कोई चीज़ समझ में आती है कि नहीं। ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जब आप चैप्टर वन के आखिर के सवाल जो हैं उनको देखते हैं, तब आपको आपको ऑलरेडी पता होता है कि चैप्टर वन इसके बारे में था, तो ये जो सवाल है, ये मान लीजिए गणित की बात हो रही है, तो ये इसमें ये वाला फॉर्मूला लगेगा। पर अगर आप मिक्स प्रैक्टिस करते हैं, इंटरलीव्ड प्रैक्टिस करते हैं, तो आपको सोचना पड़ता है कि ये वाला जो सवाल था ये कौन से चैप्टर का है, क्योंकि जो आपका एग्जाम में इसी किस्म से प्रश्न पूछे जाएँगे ना। प्रश्न में आपको ये नहीं पता कि ये जो फलां सवाल है ये चैप्टर वन से है कि चैप्टर एट से है। सीखने की प्रक्रिया में हम बात कर रहे हैं, हमने कहा कि रिवीजन करते वक्त केवल एन्कोडिंग नहीं, रिट्रीवल की प्रैक्टिस करनी है। और रिट्रीवल में एक तरीका है कि आप एक्टिवली एंगेज करें जो आप पढ़ रहे हैं, यानी आप अपने से सवाल जवाब कीजिए जब आप रिवीजन कर रहे हैं। दूसरा हमने कहा कि जनरेटिंग एक्सप्लेनेशंस की बात है कि आप जो पढ़ रहे हैं उनको अपने शब्दों में समरी उसकी कीजिए। तीसरा हमने कहा इंटरलीव्ड प्रैक्टिस, यानी पढ़ते वक्त भी, रिवीजन करते वक्त भी अपने टॉपिक ऑफ स्टडी जो है उसको मिक्स करके उसकी प्रैक्टिस कीजिए। रिवीजन करने का एक और अच्छा तरीका है जिसको कहा जाता है डिस्ट्रीब्यूटेड प्रैक्टिस। डिस्ट्रीब्यूटेड प्रैक्टिस का मतलब है कि आप एग्ज़ाम से एक दिन पहले एक बजे दो बजे रात को रट्टे ना लगाएँ, क्योंकि जब आप रटते हैं कोई चीज़ तो वो आपको जो है वो गहराई से समझ में नहीं आती है। जो इम्तिहान में सवाल होते हैं वो दो किस्म के होते हैं। एक सवाल है जो कि बहुत फैक्ट बेस्ड सवाल होगा, जहाँ पर कि जो आपने याद किया है, मान लीजिए किसी चीज़ की परिभाषा बतानी है, तो ये बहुत फैक्ट बेस्ड सवाल है, आपने परिभाषा रटी और उसको रट रट कर उगल दिया। पर जो दूसरा सवाल होते हैं, और इनमें अधिकतर ज़्यादा नंबर इन्हीं सवालों के होते हैं, वो होते हैं इन्फ्रेंस बेस्ड। आपको ये दिखाना है कि जो आपने पढ़ा वो आपको वाकई में समझ में आई कि नहीं आई। मान लीजिए आपने न्यूटन के सिद्धांत पढ़े, तो एक है कि मैं कहूँ कि न्यूटन के दूसरे सिद्धांत की परिभाषा बताइए, पर एक है कि मैं आपसे कहूँ कि अगर एक बच्चा एक रोलर कोस्टर में जा रहा है तो उस वक्त न्यूटन के कौन-कौन से सिद्धांत जो हैं वो उसमें लग रहे हैं। तो ये जो इन्फ्रेंस बेस्ड क्वेश्चंस हैं ये रट कर नहीं आते हैं, इसलिए ज़रूरी है कि आप डिस्ट्रीब्यूटेड प्रैक्टिस कीजिए, जिसका मतलब है कि आप पढ़ें, फिर एक ब्रेक लें, फिर पढ़ें, फिर ब्रेक लें, फिर पढ़ें, फिर ब्रेक लें। इस तरीके से आपको पूरे साल अगर आप इस तरीके से पढ़ाई करेंगे लगातार, इसको लिटिल एंड ऑफन भी कहा जाता है कि आप लगातार पढ़ाई करेंगे तब जो है आपको गहराई से चीज़ समझ में आएगी। रिवीजन की जो सबसे अच्छी विधि मानी जाती है, जो शोध बताता है कि सबसे ज़्यादा इफेक्टिव विधि है, वो है अपने को निरंतर टेस्ट करना, कंसिस्टेंटली टेस्टिंग योरसेल्फ।
ये जो है, ये रिवीजन की सबसे अच्छी विधि इसलिए है क्योंकि टेस्टिंग करते वक्त आप अपनी रिट्रीवल की प्रैक्टिस कर रहे हैं। आप ये देख रहे हैं कि जो भी इंफॉर्मेशन पहले पढ़ते वक्त एनकोड हुई थी आपके ब्रेन में, क्या आप उसको रिट्रीव कर सकते हैं कि नहीं। और इसमें फिर याद रखिएगा कि एक फैक्ट बेस्ड है कि आपने परिभाषा रटी, उसको आप वापस याद कर सकते हैं कि नहीं। और दूसरा है कि आपने जो पढ़ा उसको आपने कितनी गहराई से समझा, टेस्टिंग इस बात की भी हो सकती है। टेस्टिंग करने का एक जो बहुत अच्छा तरीका है वो है फ्लैश कार्ड्स बनाना। फ्लैश कार्ड में हम क्या करते हैं कि अगर हम जब हम पढ़ाई कर रहे होते हैं तो हम जब नोट्स लेते हैं तो हमने जो नोट्स लिए, मान लीजिए कि हम न्यूटन की लॉ की बातें कर रहे थे, तो हमने अगर यहाँ पर लिखा कि न्यूटन की लॉ क्या है, तो इसके दूसरी तरफ हम यहाँ पर एक क्वेश्चन बनाते हैं जो कि फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन हो सकता है कि न्यूटन के पहले सिद्धांत की परिभाषा क्या है। और ये हमारा एक फ्लैश कार्ड है जिसकी फ्रंट साइड में एक सवाल लिखा हुआ है और रिवर्स साइड में उसका आंसर है। तो रिवीजन करते वक्त आप क्या करते हैं, ये फ्लैश कार्ड का जो सवाल जहां पर आपने लिखा है उसको देखते हैं और उसको देख के याद करते हैं, यानी रिट्रीवल की प्रैक्टिस करते हैं कि उसका आंसर क्या था। अब जैसा मैंने कहा कि ये आप क्वेश्चंस फैक्ट बेस्ड भी बना सकते हैं कि न्यूटन का सिद्धांत बताइए, या आप इसको इन्फ्रेंस बेस्ड क्वेश्चंस भी बना सकते हैं कि इसकी कोई एप्लीकेशन से संबंधित आप सवाल बनाएं और फिर कोशिश करें सोचने की कि उसका आंसर क्या है। तो संक्षिप्त में इस वीडियो में हमने देखा कि बेहतर सीखने के असरदार तरीके क्या हैं। हमने बात शुरू करी सीखने की प्रक्रिया समझने से। सीखने की प्रक्रिया के दो भाग होते हैं। पहला भाग होता है जब हमारी जो इंद्रियां हैं वो हमारे मस्तिष्क को कोई इनपुट देती हैं तो वो इनपुट हमारी मस्तिष्क में मेमोरी के फॉर्म में रिकॉर्ड हो जाता है। ये इनपुट और मेमोरी फॉर्मेशन की प्रक्रिया को एन्कोडिंग कहते हैं। जब हमारे को इम्तहान या किसी और जगह इस इंफॉर्मेशन का प्रयोग करना होता है तो हमारे को लॉन्ग टर्म मेमोरी से ये जो हम, जो भी इंफॉर्मेशन स्टोर हुई थी ये निकालनी पड़ती है और ये जो आउटपुट की प्रक्रिया है इसको रिट्रीवल कहते हैं। बेहतर सीखने के असरदार तरीके वो होते हैं जिसमें हम एन्कोडिंग और रिट्रीवल दोनों का ही अभ्यास करें। अधिकतर स्टूडेंट्स रिवीजन करते वक्त तीन तरीके जो हैं वो मुख्यतः इस्तेमाल करते हैं। पहला, अपनी टेक्स्ट बुक को दोबारा पढ़ना। दूसरा, अगर पहले पढ़ते वक्त उन्होंने अपनी टेक्स्ट बुक को अंडरलाइन किया होता है तो एग्जाम से कुछ टाइम पहले रिवीजन करते वक्त उन अंडरलाइन पार्ट्स को दोबारा देखना। और तीसरा, अगर उन्होंने नोट्स लिए होते हैं तो उन नोट्स को एग्जाम से पहले दोबारा देखना। ये जो तीनों ही तरीके हैं ये ज़्यादा इफ़ेक्टिव नहीं हैं, ये ज़्यादा असरदार नहीं हैं, क्योंकि इन तीनों में ही बार-बार अभ्यास एन्कोडिंग का किया जा रहा है और रिट्रीवल का अभ्यास नहीं हो रहा है।
जब हम अपनी एक टेक्स्ट बुक को या नोट्स को दोबारा देख रहे होते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि हमें सब समझ में आ रहा है, पर असलियत में ये बात नहीं होती है। इसको इल्यूजन ऑफ नोइंग कहते हैं, क्योंकि कोई फेमिलियर चीज़ को जब हम दोबारा देखते हैं तब हमें ऐसा लगता है कि हमें सब आता है, हमें सब समझ में आ गया है, पर अपने को टेस्ट किए बिना ये बात को हम ठीक तरीके से नहीं कह सकते हैं। इन तीनों तरीकों से ज़्यादा बेहतर, ज़्यादा असरदार सीखने के तरीके जो हैं, उनमें पहला है कि जब हम अपनी टेक्स्ट बुक को पढ़ें भी तो उसके साथ हम एक्टिवली एंगेज करें, एक सक्रिय तरीके से उसके साथ जो है एंगेज करें, पैसिवली एंगेज ना करें। एक्टिव एंगेजमेंट का मतलब है जैसे पढ़ते वक्त हम अपने से सवाल जवाब करें कि जो कहा गया है किताब में क्या वो ठीक है, क्या वो गलत है, हमारा इसके बारे में क्या विचार है। और इससे भी ज़्यादा ज़रूरी, पढ़ते वक्त निरंतर ऐसा सोचना चाहिए कि जो हमें ऑलरेडी आता है क्या हम उसके साथ कनेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि जो कनेक्शन है वही प्रमाण होता है गहरी समझ का। सीखने का दूसरा असरदार तरीका है जनरेटिंग एक्सप्लेनेशंस। जनरेटिंग एक्सप्लेनेशंस का मतलब है कि हम कुछ पढ़ें और उसके बाद उसका समीकरण अपने खुद के शब्दों में करें। क्योंकि हम समीकरण अपने शब्दों में कर रहे होते हैं, इसलिए रिट्रीवल की जो है प्रैक्टिस यहाँ पर हो रही होती है। सीखने का तीसरा असरदार तरीका है इंटरलीव्ड प्रैक्टिस। जो किताबें होती हैं, टेक्स्ट बुक्स होती हैं, वो चैप्टर वाइज होती हैं और चैप्टर वाइज जब अगर हम उनको पढ़ रहे होते हैं तो इसको हम ब्लॉक प्रैक्टिस कहते हैं। पर ये जो है ये सीखने का अच्छा तरीका नहीं है। इससे ज़्यादा बेहतर तरीका है कि रिवीजन करते वक्त हम जंप करें, कभी चैप्टर एक के सवाल करें तो कभी चैप्टर पाँच के सवाल करें तो चैप्टर सात के सवाल करें। जब हम इस तरीके से टॉपिक्स ऑफ स्टडी को मिक्स करते हैं तो जो है रिट्रीवल की जो प्रोसेस है वो ज़्यादा, उसका ज़्यादा अच्छा अभ्यास होता है। सीखने का चौथा असरदार तरीका है डिस्ट्रीब्यूटेड प्रैक्टिस। इम्तहान से एक दिन या एक हफ्ता पहले रटना जो है वो एक वो बिल्कुल भी असरदार तरीका नहीं है और इससे कहीं ज़्यादा बेहतर है कि हम पूरे साल लगातार पढ़ाई करें, बीच-बीच में ब्रेक्स लेकर। जब हम कोई चीज़ पढ़ते हैं, फिर ब्रेक लेते हैं और उसके बाद वापस याद करने की कोशिश करते हैं कि हमने पहले क्या पढ़ा था, ये मेमोरी फॉर्मेशन को बहुत सुदृढ़ बनाती है। इसको अंग्रेजी में मेमोरी कंसोलिडेशन कहते हैं। सीखने की प्रक्रिया पे करा गया शोध, रिसर्च स्टडीज बताती हैं कि बेहतर सीखने का सबसे असरदार तरीका है अपने को निरंतर टेस्ट करना, कंसिस्टेंटली टेस्टिंग योरसेल्फ। क्योंकि जब हम अपने को निरंतर टेस्ट कर रहे होते हैं तभी हम रिट्रीवल की बहुत प्रैक्टिस करते हैं और हमारे को समझ में आता है कि जो लॉन्ग टर्म मेमोरी में जो भी इंफॉर्मेशन जो थी वो स्टोर करी गई थी, क्या हम उसका, उसको रिकॉल या रिट्रीव कर सकते हैं कि नहीं।
अपने को टेस्ट करने का एक अच्छा तरीका है कि पढ़ते वक्त हम फ्लैश कार्ड्स बनाएँ। फ्लैश कार्ड्स होते हैं जब हम एक कार्ड पर एक तरफ एक सवाल लिखते हैं और दूसरी तरफ उस सवाल का जवाब लिखते हैं। रिवीजन करते वक्त हमने जिस तरफ सवाल लिखा है हम उसको देखते हैं और फिर याद करने की कोशिश करते हैं। लॉन्ग टर्म मेमोरी से रिट्रीव करते हैं इंफॉर्मेशन, वापस इंफॉर्मेशन निकालते हैं कि क्या हमारे को वो जो जानकारी थी वो हमारे को याद है कि नहीं और हमारी ठीक से उसकी समझ है कि नहीं। ठीक से समझ है कि नहीं, ये टेस्ट करने के लिए हम फ्लैश कार्ड्स में दो किस्म के प्रश्न बना सकते हैं। एक जो है वो फैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं, तथ्य आधारित, जैसे कि किसी चीज़ की परिभाषा को याद करने की कोशिश कर रहे हैं। पर इससे ज़्यादा अच्छे प्रश्न होते हैं जो इन्फ्रेंस बेस्ड होते हैं, जो तर्क आधारित होते हैं। तर्क आधारित जो सवाल हैं वो ज़्यादा अच्छे इसलिए होते हैं क्योंकि इनमें ना केवल हमारे को लॉन्ग टर्म मेमोरी से इंफॉर्मेशन को रिट्रीव करना पड़ता है, हमारे को कनेक्शन भी बनाने पड़ते हैं, अपना तर्क सिद्ध करने के लिए और चीज़ों से संबंध जोड़ना पड़ता है। और ये कनेक्शन बनाने का जो तरीका है ये एक बहुत प्रभावशाली तरीका है अपनी समझ को गहरा करने का। जो भी इंपॉर्टेंट एग्जाम्स होते हैं जैसे दसवीं या बारहवीं का बोर्ड एग्जाम, तो इनके पास्ट ईयर पेपर्स मिल जाते हैं और अपने को टेस्ट करने का अच्छा तरीका है कि आप इन पास्ट ईयर पेपर्स को सॉल्व करें। अभ्यास करते वक्त एक और चीज़ जिसको ध्यान में रखना चाहिए उसको हम कहते हैं डेलिबरेट प्रैक्टिस। डेलिबरेट प्रैक्टिस का मतलब है कि जब हम अभ्यास करें, जब हम रिवीजन करें, तो केवल उसको ना रिवाइज करें जिसमें हम पहले से ही अच्छे हैं। इसके बनस्पत हमारे को अभ्यास करना चाहिए जो हमारे को चुनौतीपूर्ण लगता है, चैलेंजिंग क्वेश्चंस का। इस किस्म की जो डेलिबरेट प्रैक्टिस है वो सीखने का एक बहुत ही असरदार तरीका है। दूसरों को पढ़ाना भी एक बहुत असरदार तरीका है सीखने का, क्योंकि दूसरों को पढ़ाते वक्त हमारे को खुद ये समझ में आती है कि हमारे को कौन सी चीज़ ठीक से अभी नहीं समझ में आई है। ये कुछ बेहतर सीखने के असरदार तरीके हैं। उम्मीद है कि ये आपके काम आएंगे और इस श्रृंखला के अन्य वीडियो में हम सुपर लर्नर बनने के अन्य पहलुओं पर चर्चा करेंगे।